दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही बेहतरीन all in one P C के बारे में, जो कि बिल्कुल भी अब all in one P C के दुनिया में बवाल मचाने वाला है। रीजन उसका यह है कि अभी तक जितने भी सारे all in one PCs आ रहे थे उसके अंदर डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड नहीं आ रहे थे, जिसकी वजह से वो सारे के सारे जो all in one PCs हैं नॉर्मल वर्क करने के लिए बेहतर थे, लेकिन वो सारे काम बिना डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड के नहीं हो सकते, वो सारे काम इस पे नहीं हो पा रहे थे। जैसे हमारी वीडियो एडिटिंग हो गई या फिर कोई हैवी गेमिंग्स हो गई। लेकिन ये जो all in one P C आया है इसके अंदर डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड भी आ गया है, जिसकी वजह से यह बिल्कुल complete all in one P C बन जाता है। चाहे आप कुछ भी आप इसमें करें, नॉर्मल वर्क करें, ऑफिशियल वर्क करें, गेमिंग्स करें या फिर जो है आप वीडियो एडिटिंग करें, किसी भी काम के लिए बिल्कुल भी परफेक्ट रहने वाला है। यानी कि कंप्लीटली all in one की अगर हम बात करें तो ये P C completely all in one होने वाला है। बहुत ही बेहतरीन पीसी है। इसी के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर जानेंगे, कंप्लीट डिटेल्स के बारे में समझेंगे। वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है, समझने के लिए वीडियो साथ अंत तक बने रहे। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करते रहें। आइए दोस्तों आगे हम लोग बात करते हैं, समझते हैं कि आखिर में ये क्या क्या स्पेसिफिकेशन है इसके और क्या क्या इसमें हम लोग कर सकते हैं, इसमें क्या क्या खास बात है। बहुत कुछ खास है, बस वीडियो के साथ अंत तक बने रहें, बहुत ही मजा आने वाला है इसका स्पेसिफिकेशन और इसका डिटेल समझ करके। तो ये जो है वो एचपी का Pavilion A I O P C है। सबसे बड़ी बात ये थर्टींथ जनरेशन प्रोसेसर के साथ में है, आई सेवन के साथ में है। थोड़ा महंगा जरूर है लेकिन ये बहुत ही लाजवाब पीसी होने वाला है। थर्टीन जनरेशन का प्रोसेसर आई सेवन में थर्टीन सेवन हंड्रेड टी प्रोसेसर के साथ में ये आ रहा है। कमाल का ये प्रोसेसर है। ये मल्टीटास्किंग से लेकर के वीडियो एडिटिंग हैवी से हैवी वर्क करने के लिए बहुत ही बेहतरीन प्रोसेसर होने वाला है, क्योंकि इसका स्पेक्स ही कुछ ऐसा है। बहुत ही लाजवाब प्रोसेसर इसके अंदर डला हुआ है। और बाकी स्पेसिफिकेशंस की अगर हम बात करें तो ये बत्तीस G B D D R four RAM के साथ में आने वाला है, one T B S S D के साथ में ये आने वाला है और वायरलेस कीबोर्ड माउस इसके साथ में ही आपको मिलेगा। विंडोज टेन होम के साथ में ये आएगा, बिल्कुल लाइफ टाइम के साथ में। और इसका टोटल वेट जो है फोर्टी के जी रहने वाला है। थोड़ा सा भारी तो है, रीजन यह है कि एक कंप्लीट पीसी है। और सबसे बड़ी बात यह है इसके भारी होने का कि कंप्लीट पीसी के साथ में ये बत्तीस इंच का क्यू एच डी मॉनिटर के साथ में यानी डिस्प्ले के साथ में ये आने वाला है, इसीलिए खास हो जाता है। अब हम बारीकियों में बात करते हैं कि इसके अंदर और क्या क्या खास मिलने वाला है। तो सबसे पहले इसके अंदर मिलता है आपको यूनिवर्सल रिमोट मिलता है, जिससे आप बहुत सारी चीजें इसके कंट्रोल कर पाएंगे। पूरे इस पीसी को आप चाहें तो कंट्रोल कर सकते हैं दस फीट दूर से। बहुत ही प्यारा सा इसके अंदर जो है आपको रिमोट कंट्रोल मिल रहा है, उससे कंप्लीटली मॉनिटर का वॉल्यूम वगैरह या फिर जो एच डी एम आई का इनपुट है उसको चेंज वगैरह कर सकते हैं। उसके लिए आपको इधर उधर बटन ढूंढने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल आपके रिमोट में ही मिल जाएगा। और ये रिमोट रखने के लिए इधर उधर खोने का भी जरूरत नहीं है। इसके अंदर मैग्नेटिक है जो कि बिल्कुल भी मॉनिटर के साइड में ही अटैच हो जाया करेगा, इसलिए किसी भी प्रकार की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि रिमोट को इधर उधर रखना है, ये मॉनिटर पर ही पड़ा रहेगा। बहुत ही बेहतरीन फीचर ये इसका खास करके लगा है। बाकी बिल्कुल भी आई सेफ टेक्नोलॉजी के साथ में ये आता है, यानी कि कितने भी देर तक अगर आप काम करते हैं तो आपके आंखों में नहीं चुभेगा, ऐसी टेक्नोलॉजी है इसकी। बिल्कुल फ्लिकर फ्री है, किसी भी प्रकार के आपको आपके आंखों में स्ट्रेस नहीं आने वाला है, बिल्कुल आराम से आप इसको यूज कर सकते हैं। बाकी अगर हम पोर्ट्स की बात करें तो इसके अंदर गीगाबाइट वाला एक इथरनेट पोर्ट मिलता है, एक पावर इनपुट पोर्ट मिलता है, तीन इसके अंदर H D M I in port मिलता है, जिसके वजह से क्या होगा कि आप इस पर किसी भी प्रकार से टीवी हो गया वो भी देख सकते हैं, यानी सेटअप बॉक्स लगा सकते हैं वो भी देख सकते हैं, या फिर डी we are का एच डी एम आई वगैरह अगर आप यूज करना चाहते हैं, डी we are को भी देखना चाहते हैं, यानी कि सी सी टी वी कैमरा के भी इनपुट को देखना चाहते हो देख सकते हैं। बिल्कुल टेलीविजन की तरह भी आप इसको यूज कर सकते हैं, क्योंकि बत्तीस इंच है, काफी बड़ा डिस्प्ले है, जिसकी वजह से हर प्रकार से आप इसको यूज कर सकते हैं। टेलीविजन में यूज कीजिए, कंप्यूटर पीसीस के लिए यूज कीजिए, हर तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं। एक जो है super U S B type A five G B P S वाला मिल रहा है एक जो है, और दो जो है super U S B U S B type A ten G B P S वाला पोर्ट मिल रहा है, और एक U S B type C five G B P S वाला मिल रहा है। मीडिया कार्ड रीडर मिल रहा है इसके अंदर देखने के लिए, यानी आप यूट्यूबर हैं, अगर आप कोई वीडियोस वगैरह बनाते हैं और उसका कार्ड भी अगर आपको रीड करना है तो उसके लिए डायरेक्ट इसके अंदर है, कोई भी कार्ड रीडर यूज करने की आपको जरूरत नहीं है। इसके अलावा अदर हम फीचर की बात करें तो इसके अंदर जो है वायरलेस एच पी का सेवन टेन जो है आपको कीबोर्ड एंड माउस मिलता है, जो कि एक बहुत अच्छा कॉम्बो है। वन ईयर की वारंटी इसके साथ में मिलती है, और सबसे बड़ी बात सिक्स स्पीकर का इसके अंदर सेट आपको मिल रहा है। साउंड बहुत ही कमाल का मिलने वाला है, क्योंकि दो ट्विटर है, दो माइंड रेंज है और दो बूफर इसके अंदर मिल रहा है, जिसकी वजह से इस मॉनिटर के अंदर से ही आपको साउंड बहुत ही कमाल का मिलने वाला है। और ऑडियो जो है बी एंड ओ की तरफ से आता है, यानी कि बहुत ही बेहतरीन साउंड क्वालिटी इसकी रहनी है। ब्लूटूथ फाइव पॉइंट जीरो मिल रहा है और वाईफाई सिक्स का सपोर्ट इसके अंदर आपको देखने को मिल रहा है। Flicker free I P S display है, कमाल का डिस्प्ले है। साथ में ही H P True Vision five megapixel का I R privacy camera मिल रहा है, जो कि बहुत ही बेहतरीन वीडियो कॉलिंग के लिए या फिर आप जो है मीटिंग्स वगैरह के लिए आप उसको यूज कर पाएंगे। बहुत ही कमाल का ये जो है पीसी होने वाला है। और इसका जो कैमरा रहने वाला है वो पॉपअप वाला है, बैक साइड से सिक्योरिटी रीजन से आप उसको अंदर कर देंगे, कुछ पता नहीं लगेगा। जब उसको उठाएंगे तो आपके सामने कैमरा आएगा। वन टी बी एस एस डी इसके अंदर लगी हुई है, कमाल का फीचर है, साथ में बहुत ही बेहतरीन फीचर के साथ में ये आ रहा है। डी डी आर फोर का रैम है बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज वाली, बत्तीस इंच होने की वजह से मल्टीपर्पज आप इसको यूज कर सकते हैं। वीडियो एडिटिंग के अंदर बहुत ही मजा आने वाला है, वीडियो गेम्स के लिए या फिर किसी भी प्रकार का हैवी ग्राफिक वगैरह अगर आप यूज करते हैं, हैवी ग्राफिक डिजाइनिंग्स वगैरह करते हैं, बैनर पोस्टर वगैरह डिजाइन करते हैं, या फिर कोई हैवी कोडिंग्स वगैरह करना चाहते हैं, इन सारे काम के लिए बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। मार्केट दुकान में शॉप है, ऑफिस है आपका, कोरल ड्रा फोटोशॉप चलाना चाहते हैं, किसी भी लेवल से बिल्कुल भी आप चला सकते हैं। एक बड़ी स्क्रीन मिल रही है I P S panel के साथ में, इसीलिए किसी भी प्रकार से आपको कॉम्प्रोमाइज करने की जरूरत नहीं है। उससे भी खास ये कि थ्री साइड से बिल्कुल वेजल कम है, टेबल पे रखा हुआ प्यारा दिखने वाला है, किसी भी प्रकार का कोई वायर का झंझट नहीं है, एक वायर सीधा पावर का जाएगा। उसके अलावा जो है वायरलेस कीबोर्ड माउस मिल ही रहा है। बहुत ही नीट एंड क्लीन जो है आपका डेस्कटॉप रहने वाला है। इसीलिए all in one का एक अलग ही मजा है। अगर all in one चाहिए विथ ग्राफिक के साथ में तो आप इसको बिल्कुल भी बाय कर सकते हैं। मेन बात ग्राफिक कार्ड की बात करें तो इसके अंदर एनवीडिया का GeForce R T X thirty fifty graphic card मिल रहा है, जिसकी वजह से फुल मजा आपको इस पे आने वाला है। आर टी एक्स सीरीज का ग्राफिक कार्ड बहुत ही जबरदस्त है। फिलहाल थर्टी फिफ्टी है लेकिन पावर कम नहीं है, इस पे सभी प्रकार के आप काम कर सकते हैं, गेमिंग्स का भी मजा ले सकते हैं। बाकी दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा, ये पीसी कैसा लगा, प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की तमाम वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि इस तरह की तमाम वीडियोस मैं लेकर के आता रहता हूं। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।